हेलो नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में कुछ इस पकार से रमजान इत के लिए ग्रूप पोस्टर बनाना सिखेगे तो वीडियो को शुरू से लेके अन्तक आप लोग देखते रहिए ताके आप लोग भी इस पकार से रमजान इत के लिए ग्रूप पोस्टर बना सको दोस्तो इस पोस्टर को बनाने के लिए जो PLP फाइल यूज हुआ है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप लोग वहां जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो लेकिन उसमें एक पास्वर लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को तीन स्टेप में मिल आएगा दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तक लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा दोस्तो पोस्टर बनाने के लिए पिक्चल अप्लिकेशन की जुरूत परत ही है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रीप्रेंच में दे रखा है आप लोग वहां जाके इस्जल डाॉन लोड कर सकते हो तो दोस्तो पोस्टर बनाने के लिए पिक्चल अप्लिकेशन को लिए अप्लिकेशन को ओपन करते ही कुच इस तरह का इंटर्पेस हमारे स्क्रीन प क्लिक करेंगे नीचे स्क्रॉल करके ओपन प्यल्पी फाइल पे डबल क्लिक करेंगे यहां पर प्यल्पी पे क्लिक करेंगे यहां एरो के निशान पर क्लिक करेंगे और जहां भी हमने फाइल को डाउनलोड करके सेव करके रखा हुआ है वहां से हमलो फाइल को ओपन कर लेग यहाँ पे रमजन EAT PLP पे क्लिक करेगे Open and Add पे क्लिक करेगे यहाँ पे OK कर देगे उसके बाद बेक हो जाएगे तो दोस्तो इस पकार से हमारा PLP फाइल ओपन हो जाएगा अब इस PLP फाइल में हमको जो भी चेंज करना है वो चेंज करके हम लोग अपना ग्रूप पोस्टर तैयार करेगे इसके लिए PLUS के बाद में जो आइकोन बनाए हो आपे क्लिक करेगे और जहां भी हमको चेंज करना है उसे डिलीट करके या एडिट करके हम लोग चेंज कर सकते है तो दोस्तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने कुछ फोटो पींजी लगा रखा है तो दोस्तो अगर आप लोगो यह फोटो पींजी पसंद नहीं तो इसे डिलीट कर सकते हो और इसकी जगा नई फोटो पींजी एड़ कर सकते हो इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकोन में वहाँ पर क्लिक करेगे और जहां भी फोटो पींजी है वहाँ पर डिलीट वाले आइकोन पर क्लिक करके इसे हम लोग डिलीट कर देगे उसके पर दोस्तो प्लस वाले आइकोन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलेरी में जाके हम लोग नई फोटो पेंज यहाँ पर एड़ कर सकते है अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मैंने लिखा हुआ आप सभी देश्वासियों को रमजान इद की तहदिल से मुबारक बाद अगर आपलों के पास इसे भी बढ़िया कोई डीजी फोंट है तह typically use कर सकते हो या फिर इसे ही रेने दे सकते हो अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मैंने गुरूप फेरेम लगा रखा है दोस्तों यहाँ पर आप लोग अपने दोस्तों का अपने गाउं के लोगों का फिर अपने परिवार के लोगों का फोटो पेँजी एड़ करकर अपना ग्रूप पोस्टर तैयार कर सकते हो इसके लिए plus वाले icon पर क्लिक करेगे, from gallery में चले जाएगे और यहां भी हमने photo page save करके रखा हुआ है वहां से हम लोग photo page को select कर लेगे यहां से मैं यह वाले photo page ले ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तों इसको crop कर लेगे जितना भी हमें चाहिए उसके बाद यहाँ पर ok कर देगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बड़े वाले बिंदू पर click करेगे और उसको छोटा कर लेगे जिसे frame में सही जगा पर exist हो जाए तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक photo png को add कर दिया है इसी पकार से दोस्तों बागी की photo png एड़ करके हम लोग अपना group poster तयार कर सकते है अब दोस्तों इस poster को हम लोग gallery में कैसे save करें इसके लिए share वाले icon पर click करेंगे image format में jpg या png सिलेक करेंगे quality dimension में ultra select करेंगे और save to gallery पर click कर देगे दोस्तों इस पकार से हमारा poster gallery में save हो जाएगा दोस्तों इसी पकार से आप लोग को किस festival का या आपने shop का banner बनवाना है तो comment करके बता दीजेगा मैं उस पर वीडियो बना दूँगा जिससे आप लोग mobile से ही poster बना सको दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना जय हिन जय भारत